Hello Guys, आप सभी का स्वागत है Automobile University में। गाइस, आज का
जो टॉपिक होने वाला है।
वाला है Engine Management System के बारे में। आज हम जानेंगे कि Engine Management System काम कैसे करता है, हम एक ऑटोमोबाइल सिस्टम में इमिशन को कम कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले E M S. E M S stand for Engine Management System. अब जो हमारा Engine Management System है वो काफ़ी सारी चीज़ों से मिलके बना होता है, इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट से मिलके। उदाहरण के तौर पे आप ले सकते हैं Sensors, रिले, एक्चुएटर और कंट्रोल यूनिट्स। ये सारे एक साथ मिलके काम करते हैं तो हम उसको बोलते हैं Engine Management System. अब Engine Management System का हम यूज़ करके हम इंजन के परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं और इमिशन को कम करते हैं। अब हम जानते हैं कि एक Engine Management System काम कैसे करता है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं यह एक E C T sensor. E C T का मतलब होता है इंजन कूलेंट टेम्परेचर sensor. यह हमारा ई सी एम है और यह हमारा रेडिएटर फैन। अब जो हमारा ई सी टी sensor है वो काम कैसे करता है? जैसे ही हमारे इंजन कूलेंट का टेम्परेचर 80 डिग्री के अबव हो जाता है, अप्रोक्स 85 टू 87, then ये सिग्नल प्रोड्यूस करता है और ई सी एम को बताता है कि अब जो हमारे, अ, उसका क्या कहते हैं कूलेंट का टेम्परेचर है वो 80 डिग्री से अबव हो गया है, अब आपको रेडिएटर फ़ैन को ऑन करना है। Then हमारा जो ई सी एम है वो हमारे रेडिएटर फ़ैन को ग्राउंड दे देता है, जिससे हमारा रेडिएटर फ़ैन ऑन हो जाता है। इसकी मदद से हमारा इंजन ओवरहीट होने से बच जाता है। ठीक है, ऐसे हमारा काम करता है Engine Management System. इसी प्रकार से हमारे बहुत सारे Sensors काम करते हैं, उन-, उसके बारे में हम आगे जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं Sensors के बारे में। सबसे पहले जो हमारा sensor है वो है मैप sensor. मैप का मतलब होता है मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर sensor. अब जैसे कि आप इसका नाम देख रहे हैं मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर sensor, हम इसका यूज़ करते हैं इंटेक मैनिफोल्ड में। ये हमारा लगा होता है इंटेक मैनिफोल्ड में और ये हमारे इंटेक मैनिफोल्ड का प्रेशर बताता है कि हमारे जो इंटेक मैनिफोल्ड में हमारी जो एयर आई है उसको कैलकुलेट करता है, उसकी डेंसिटी को डिटरमाइन करके इंजन को बताता है कि हमारे इंजन में जो एयर है उसका फ्लो रेट क्या है, हमारे मैनिफोल्ड का प्रेशर क्या है। अब इसकी मदद से जो हमारा ई सी एम है वो हमारे सिस्टमेटिक रेशियो को सेट करता है। अगर आपको नहीं पता है तो सिस्टमेटिक रेशियो जो होती है वो हमारे पेट्रोल इंजन की होती है fourteen point seven is to one. अब हम बात करते हैं कि हमारा एक फॉल्टी मैप sensor के सिम्टम्स क्या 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 होते हैं। सबसे पहले जो हमारा एक फॉल्टी मैप sensor होगा उसकी वजह से आपको पुअर फ्यूल इकोनॉमी होगी, ठीक है। दूसरा, आपकी पावर का लॉस होगा। चौथा जो है वो होगा रफ आइडल, आपकी गाड़ी इमिशन में भी फेल हो जाएगी। पांचवा जो है हार्ड स्टार्टिंग होगी। छठा हेजिटेशन और स्टेलिंग, मतलब कि हमारी जो गाड़ी है वो कप कांपेगी आइडल आरपीएम पे। और लास्ट का जो पॉइंट है वो हमारा इंजन चेक लाइट। आपके जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पैनल है वहाँ पे आपको इंजन चेक लाइट देखने को मिलेगी। ये लाइट तभी आती है जब हमारा कोई sensor से रिगार्डिंग कोई दिक्कत होती है गाड़ी के अंदर।
अब हम बात करते हैं नेक्स्ट sensor के बारे में, आईएटी sensor. आईएटी का मतलब होता है इनटेक एयर टेम्परेचर sensor, ठीक है। अब हमारा जो इनटेक एयर टेम्परेचर sensor है वो करता क्या है? इनटेक एयर टेम्परेचर sensor है वो हमारे जो इनटेक मैनिफोल्ड में हमारी जो एयर एंटर हो रही है उसके टेम्परेचर को सेंस करता है, ठीक है, और उसकी डेंसिटी को सेंस करता है कि उसकी डेंसिटी क्या है। इसके बिहाफ पे हम एयर और फ्यूल के मिक्सचर को सेट करते हैं और बैलेंस करते हैं। आप ये समझ सकते हो कि अगर कोल्ड एयर है तो कोल्ड एयर की जो डेंसिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है as compare to hot air के। तो जो हमारा कोल्ड एयर है उसको मेंटेन करने के लिए हमारा फ्यूल पे की जो रेशो होती है वो थोड़ी ज़्यादा लगती है, इसलिए हम आईएटी sensor का यूज़ करते हैं जिससे हम अपनी एयर और फ्यूल की मिक्सचर को सेट कर सकें, ठीक है। अब हम दे देखते हैं कि एक बैड आईएटी sensor के सिम्टम क्या होते हैं। अब जब हमारा आईएटी sensor ख़राब होगा तो हमें क्या-क्या दिक्कत आएगी। सबसे पहले हमारी जो एक फ्यूल इकोनॉमी है वो घट जाएगी, हमारा इंजन मिसफायर करेगा। तीसरा जो है रफ आइडल। चौथा पॉइंट जो है वो हमारा एमिशन इंक्रीज़ हो जाएगा, क्योंकि हमारे इंजन को पता ही नहीं होगा कि अभी जो हमारे इंजन के अंदर एयर जा रही है वो ठंडी है गर्म है, तो उसके ब्याह पे हमारी सिस्टमेटिक रेशो सेट नहीं हो पाएगी, ठीक है। अब पावर का लॉस होगा हमारे को। और लास्ट का जो पॉइंट है हमें इंजन चेक लाइट देखने को मिलेगी। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि अगर कोई भी sensor से रिगार्डिंग फॉल्ट आएगा गाड़ी के अंदर तो आपको एक इंजन चेक लाइट देखने को मिलेगी। इसको आप एक स्कैनर की मदद से देख सकते हैं कि हमारे इंजन के अंदर क्या दिक्कत आ रही है। इससे आपको पता चल जाएगा किसी sensor से रिगार्डिंग प्रॉब्लम है तो उसको आप चेक कर सकते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट sensor आता है वो आता है माफ sensor. माफ का जो मतलब होता है मास एयर फ्लो। अब जो हम मास sensor का यूज़ करते हैं, मास sensor का जो हम यूज़ करते हैं वो करते हैं हम डीजल इंजन में, ठीक है। ये आपको एयर फिल्टर के बाद जो एक चीज़ लगी होती है वो होता है हमारा माफ sensor. अब माफ sensor जो यूज़ होता है हमारे डीजल इंजन में वो यू हमारे एयर के फ्लो को देखता है, mass flow rate of air entering in fuel injection internal combustion. हमारे एयर के फ्लो को मेज़र करता है और साथ साथ उसकी डेंसिटी को मेज़र कर, मेज़र करता है। अब इसी के बिहाफ पे हम डीजल इंजन में जो हमारे फ्यूल की स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो होती है उसको सेट करते हैं। अब जो हमारा बैड माफ sensor है उसके सिम्टम्स क्या-क्या हो सकते हैं। सबसे पहले जो हमारे इंजन की स्टार्टिंग होगी वो हार्ड स्टार्टिंग होगी। दूसरा, हमारा इंजन जो है हेजिटेटिंग और ड्रैग करेगा लोड कंडीशन में, थोड़ा कांपेगा। अब जैसे ही आप, तीसरा पॉइंट है, क्या कहते हैं, जैसे ही आप एक्सेलेरेटर दोगे, एक्सेलरेशन करने के साथ ही जो आपका जो इंजन जो है वो जर्क करेगा, हल्का सा कांपेगा।
लास्ट पॉइंट जो है वो हमारा इंजन जो है वो रिच और लीन मिक्सचर बनाएगा आइडलिंग पे, क्योंकि हमें पता ही नहीं होगा कि हमारे जो एयर की जो फ्लो है, फ्लो ऑफ रेट और डेंसिटी क्या है, उसके बिहाफ पे जो हमारा इंजन जो है स्टोइकियोमेट्रिक रेशो को सेट करता है वो सेट नहीं हो पाएगी। इसीलिए कभी हमारा जो मिक्सचर है वो रिच बनेगा और कभी हमारा मिक्सचर लीन बनेगा। अब जो नेक्स्ट sensor है वो नेक्स्ट sensor है सी के पी sensor. सी के पी का मतलब होता है क्रैंकशाफ्ट पोजीशन sensor. अब हम जो क्रैंकशाफ्ट पोजीशन sensor का यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं हमारे क्रैंक की पोजीशन को देखने के लिए कि हमारे क्रैंकशाफ्ट की पोजीशन क्या है। दूसरा जो है हमारे इंजन के रोटेशन पर मिनट क्या है, मतलब आरपीएम क्या है। इसी से जो जो हमारा कॉम्बिनेशन मीटर होता है उसके अंदर हमें आरपीएम शो करता है। अब जो हमारा एक सीकेपी sensor ख़राब है तो हमें क्या-क्या दिक्कत आएगी। सबसे पहले जो है हमारा इंजन स्टार्ट ही नहीं होगा। काफ़ी गाड़ियों में ये दिक्कत आती है, अगर आपका सीकेपी sensor ख़राब है तो आप चाहे जितना मर्जी सेल्फ मार लो लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। इन केस किन्हीं गाड़ियों में अगर गाड़ी स्टार्ट भी हो जाती है किन्हीं किन्हीं कोई कोई व्हीकल, तो जो होगा आपकी फ्यूल इकोनॉमी रिड्यूस हो जाएगी। अब हम बात करते हैं सीएमपी sensor के बारे में। सीएमपी, सीएमपी का मतलब होता है कैमशाफ्ट पोजीशन sensor. अब जो कैमशाफ्ट पोजीशन sensor है इसको हम एक नाम से और बुलाते हैं सिलेंडर आइडेंटिफिकेशन sensor, ठीक है। अब सिलेंडर आइडेंटिफिकेशन sensor का मतलब ये है कि इसके बिहाफ पे हम ये जानते हैं कि हमारा जो पहला पिस्टन है उसकी पोजीशन क्या है, वो टॉप डेड सेंटर में है या बॉटम डेड सेंटर में है। सीएमपी sensor के बिहाफ पे ही जो हमारा होता है फायरिंग ऑर्डर सेट होता है और इसी के बिहाफ पे जो हमारा फायरिंग ऑर्डर है वो चलता है, ठीक है। अब हम ये जानते हैं कि अगर हमारा सीएमपी sensor ख़राब होगा तो क्या-क्या हमें दिक्कत आएगी। सबसे पहले जो हमारा है हार्ड स्टार्टिंग होगी और हमारा इंजन जो है वो लॉन्ग सेल्फ में स्टार्ट होगा। दूसरा, किसी किसी गाड़ियों में वही है कि कोई कोई गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी। तीसरा जो है हमारी फ्यूल इकोनॉमी रिड्यूस हो जाएगी। और चौथा पॉइंट ये है जो हमारा एटी ट्रांसमिशन है उसमें हमें गियर शिफ्टिंग में बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। अब नेक्स्ट sensor जो आता है वो हमारा आता है E C T sensor. E C T sensor का मतलब होता है इंजन कूलेंट टेम्परेचर sensor. अब जो हमारा इंजन कूलेंट टेम्परेचर sensor है उसका यूज़ हम इंजन के इंजन में जो हमारा कूलेंट होता है उसके टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। किन्हीं किन्हीं गाड़ियों में हम इसी के बिहाफ पे क्या कहते हैं फ्यूल इंजेक्शन में और इंजन में भी इसकी बहुत ज़्यादा रोल होता है और काफ़ी हद तक ये हमारा बस क्या कहते हैं हमारे कूलिंग फ़ैन को ऑन करने के लिए यूज़ होता है। और ईसीटी sensor से ही जो हमारी रीडिंग होती है हमारे कॉम्बिनेशन मीटर में जो हमें दिखता है कि हमारा इंजन किस कंडीशन में, हॉट कंडीशन में है या कूल कंडीशन में है, वहाँ पे भी हमारे गेज में इसकी रीडिंग शो करती है कि।
अब एक बैड ईसीटी sensor के सिम्टम क्या होते हैं? अगर हमारा ईसीटी sensor ख़राब है तो हमारे फ्यूल की इकोनॉमी कम हो जाएगी, ठीक है। दूसरा, हाइड्रोकार्बन और मोनोऑक्साइड की जो है वो बढ़ जाएगा, हमारा इमिशन बढ़ जाएगा गाड़ी का। तीसरा, हमारा जो है इंजन का पावर लॉस होगा। चौथा जो है ब्लैक स्मोक इमिट होगा हमारे एग्जॉस्ट में से। पांचवा जो है हमारा इंजन ओवर हीट हो जाएगा, क्योंकि ऐसा होगा इसलिए अगर मान लीजिए ईसीटी sensor ख़राब है तो वो ना तो ईसीएम को सिग्नल देगा कि हमारे कूलेंट का टेम्परेचर क्या है। जब हमारे ईसीएम को पता ही नहीं चलेगा कि हमारे कूलेंट का टेम्परेचर क्या है तो वो रेडिएटर फैन को ऑन कैसे करेगा। और लास्ट पॉइंट ये है कि इस इन कंडीशन में भी आपको इंजन चेक लाइट देखने को मिलेगी। अब नेक्स्ट sensor आता है वीएसएस। वीएसएस का मतलब होता है व्हीकल स्पीड sensor. अब वीएसएस का जो काम होता है वो हमारा जो होता है व्हीकल की स्पीड को मेज़र करना। ये हमारा ट्रांसमिशन केस में लगा होता है डिफरेंशियल के पास। ये हमारे जो है <clears throat> डिफरेंशियल की स्पीड को बताता है। उसी के बिहाफ पे जो हमारा टैकोमीटर होता है वो चलता है। जो हमें क्लस्टर पैनल में जो हमारा रेस का मीटर होता है कि हमारी स्पीड इस टाइम कितनी है, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ किलोमीटर, वो सारी हमें इसी की वजह से रीडिंग शो होती है। अब हमारा वीएसएस sensor ख़राब है तो उसके सिम्टम्स क्या क्या होंगे? सबसे पहले हमारा rough gear change. In AT के केस में हमारा जो है गियर चेंज करने में दिक्कत आएगी। दूसरा, आपका जो है पावर स्टीयरिंग काम नहीं करेगा। इन केस अगर आपका पावर स्टीयरिंग बहुत हार्ड फील हो रहा है तो आपके वीएसएस में कुछ दिक्कत हो सकती है, उसी के बिहाफ पे हमारा पावर स्टीयरिंग हार्ड होता है। लास्ट पॉइंट ये है, कॉम्बिनेशन मीटर में स्पीडोमीटर काम नहीं करेगा। जैसे ही आप एक्सीलेटर दोगे गाड़ी थोड़ी चलेगी, बट हमारा जो कॉम्बिनेशन मीटर में स्पीडोमीटर है वो काम नहीं करेगा। ये होते हैं इसके सिम्टम्स। नेक्स्ट sensor आता है टीपी sensor. टीपी sensor को हम बोलते हैं थ्रोटल पोजीशन sensor. बेसिकली हम थ्रोटल पोजीशन sensor का यूज़ करते हैं हमारे एयर इंटेक में कि हमारी जो एयर है कितनी इंटेक हो रही हैगी, क्या कहते हैं, इंटेक मैनीफोल्ड में, ठीक है। और साथ ही साथ हमारे टोटल पोजीशन का एंगल क्या है ये भी ये मेज़र करता है। ये हमारा जो होता है हमारे थ्रोटल बॉडी पे लगा होता है, तभी हम इसको बोलते हैं थ्रोटल पोजीशन sensor. ये हमें बताएगा हमारे थ्रोटल की पोजीशन क्या है और हमारे क्या कहते हैं इंटेक मैनीफोल्ड में कितनी एयर एंटर कर रही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगर हमारा थ्रोटल पोजीशन sensor ख़राब है तो हमें क्या क्या दिक्कत आएंगी। सबसे पहले हमारा जो है इंजन हेजिटेट करेगा जब से आप एक्सेलरेशन करोगे। जैसे आप एक्सीलेटर दोगे वैसे हमारा इंजन बहुत ज़्यादा उस तरीके से कांपेगा। दूसरा, इंक्रीज़ आइडल आरपीएम, हमारे आइडल आरपीएम फ्लक्चुएट करेंगे, कभी इंक्रीज़ हो जाएंगे कभी डिक्रीज़ हो जाएंगे। तीसरा जो है हमारा इंक्रीज़ पॉल्यूशन, पॉल्यूशन भी हमारी गाड़ी का इंक्रीज़ हो जाएगा। लास्ट ये है कि लॉस ऑफ पावर, हमें पावर का लॉस देखने को मिलेगा अगर हमारा थ्रोटल पोजीशन sensor ख़राब है तो।
नेक्स्ट आता है accelerator pedal position sensor APP, ठीक है। अब एपीपी और टीपी sensor हमें उन्हीं गाड़ी के अंदर देखने को मिलेगा जिसमें हमारी इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी आती है। मैनुअल थ्रोटल बॉडी में आपको ना तो एपीपी देखने को मिलेगा ना तो टीपी sensor देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि ये एक्सीलेटर पेडल पोजीशन sensor का काम क्या होता है। अब एक्सीलेटर पेडल पोजीशन का काम ये होता है, जैसे ही आप एक्सीलेटर पेडल को दबाते हो ये सिग्नल देता है हमारे थ्रोटल पोजीशन sensor को कि जैसे आपने मान लो कुछ डिग्री दबाया, हल्का सा पेडल 0.7, 0.9 या 10 डिग्री के आसपास जैसे ये, ये दबेगा वैसे ये बता देगा कि हमारा जो थ्रोटल जो है इतना क्या कहते हैं एक्सीलेटर दबा हुआ है, उसी के ब्याह पे हमारी थ्रोटल बॉडी काम करती है, ठीक है। ये आपस में जो कनेक्ट होते हैं ये होते हैं हमारे मेन और सब, जो रीडिंग के ब्याह पे काम करते हैं। उसके बारे में हम आगे जानेंगे नेक्स्ट Video में। अब हम ये जानते हैं कि बैड एपीपी sensor के सिम्टम्स क्या होते हैं। इसमें भी वही है जो हमारे <clears throat> TP sensor से रिगार्डिंग प्रॉब्लम आती है। सबसे पहले वही आपको इंजन हेजिटेट करेगा जैसे आप एक्सीलेटर दोगे, हमारे जो आइडल आरपीएम है वो फ्लक्चुएट करेंगे, इंक्रीज़ होंगे, डिक्रीज़ होंगे। तीसरा पॉल्यूशन इंक्रीज़ हो जाएगा हमारी गाड़ी का। और चौथा पॉइंट ये है कि हमारे को लॉस होगा इंजन पावर का। अब नेक्स्ट sensor है नॉक sensor. अब नॉक sensor का हम यूज़ किस लिए करते हैं? Detect the pre ignition and detonation को फाइंड आउट करने के लिए हम नॉक sensor का यूज़ करते हैं। अगर हमारा नॉक sensor ख़राब है तो हमें क्या-क्या दिक्कत आ सकती है, ठीक है। अब नॉक sensor ख़राब है तो ये उसके कुछ पॉइंट हैं। जैसे ही आप engine power can be reduce, engine की पावर जो है रिड्यूस हो जाएगी, हमें कुछ ज़्यादा ही वाइब्रेशन और पिंग की नॉइज़ सुनने को मिलेगी इंजन से, ठीक है। तीसरा पॉइंट जो है हमारे फ्यूल की कंजप्शन भी बढ़ जाएगी। और चौथा पॉइंट यह हमें एक वार्निंग लाइट देखने को मिलेगी इंजन में कि हमारे sensor से रिगार्डिंग कुछ दिक्कत है। और चौथा जो है सो लास्ट पॉइंट जो है हमारा सो स्लो एक्सेलरेशन, हमारी एक्सेलरेशन भी स्लो हो जाएगी। बेसिकली जो हमारे नॉक sensor का यूज़ होता है वो हमारा नॉकिंग को कम करने के लिए हम यूज़ करते हैं कि हमारे इंजन के अंदर प्री इग्निशन ना हो। अब नेक्स्ट sensor आता है oxygen sensor, O2 sensor. Next sensor है O2 sensor. O2 sensor को हम ऑक्सीजन sensor भी बोलते हैं और साथ में हम इसे लैम्डा sensor भी बोलते हैं। हमारा जो O2 sensor है वो माउंटेड होता है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड पे। किन्हीं गाड़ियों में हम दो O2 sensor का यूज़ करते हैं और किसी किसी गाड़ियों में हम एक O2 sensor का यूज़ करते हैं। ये मैन्युफैक्चर के ब्याह पे मायने रखता है कि उन्होंने कॉस्ट कटिंग करने के लिए किन्हीं किन्हीं गाड़ी में वो एक O2 sensor लगा देते हैं और बाकी जो महँगी गाड़ियाँ होती है उन्हों के अंदर हम दो O2 sensor का यूज़ करते हैं। अब जो हमारा O2 sensor का फंक्शन है वो फंक्शन क्या है? O2 sensor का यूज़ हम इसलिए करते हैं जो हमारे एग्जॉस्ट गैसेस होती है उसमें ये हमारे जो ऑक्सीजन की मात्रा होती है उसको मेजर करता है। जैसे ही हमारा फ्यूल का मिक्सचर बर्न होता है और एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से जब वो बाहर की साइड जाता है, ठीक है, हमारा ऑटो sensor उसमें मेज़र करता है कि हमारे ऑक्सीजन की मात्रा कितनी बची है। उसके बिहाफ पे हमारा ईसीएम सेट करता है कि जो नेक्स्ट हमें एयर और फ्यूल का मिक्सचर रखना है वो क्या रखना है, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि एक बैड ऑटो sensor के सिम्टम्स क्या होते हैं। सबसे पहले हमें देखने को मिलेगा कि इंजन चेक लाइट, हमारे क्लस्टर पैनल में हमें इंजन चेक लाइट देखने को मिलेगी, ठीक है। दूसरा, आपको ये नोटिस करने को मिलेगा कि आपकी जो गाड़ी की फ्यूल एफिशिएंसी है वो घट गई है। तीसरा पॉइंट ये है कि आपको सल्फ़र और रोस्टेड एग की स्मेल आएगी एग्जॉस्ट में से। चौथा यह हमारे गाड़ी का जो ब्लैक स्मोक है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि रिच मिक्सचर बर्न होगा उस कारण से हमारा फ्यूल प्रॉपर बर्न नहीं हो पाएगा, तो उस कुछ फ्यूल का अमाउंट बढ़ जाएगा तो हमें ब्लैक स्मोक देखने को मिलेगा। लास्ट पॉइंट ये है कि मेन पॉइंट, हमारी गाड़ी का इमिशन लेवल बढ़ जाएगा। तो ये फॉल्ट होते हैं जब हमारा कोई O2 sensor ख़राब हो जाता है। ये जो आज का जो टॉपिक था वो Sensors के ही ऊपर था। यही होता है कि इसकी Sensors के बिहाफ पे ही हमारा जो है E M S E M S system काम करता है। sensor के बिहाफ पे जो है हम इमिशन को कम करते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी ये हमें बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियोस को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा फॉर मोर अपडेट्स के लिए।